हरियाणा की रहने वाली देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल ने गुरुवार को भाजपा ज्वाइन कर ली। उन्हें सीएम नायब सैनी ने पार्टी का पटका पहनाया। सावित्री जिंदल के साथ पूर्व मेयर शकुंतला राजलीवाला, सीमा जिंदल, जगदीश जिंदल, पूर्व जिला अध्यक्ष वेद रावल समेत कई कांग्रेसी भाजपा में शामिल हुए। इससे पहले सावित्री जिंदल ने सोशल मीडिया पर कांग्रेस की प्राथमिकता सदस्यता छोड़ने का ऐलान किया था। इसके लिए उन्होंने बीते बुधवार को जिंदल हाउस में कार्यकर्ताओं के साथ विचार विमर्श किया, जिसके बाद ये फैसला लिया। तीन दिन पहले उनके बेटे नवीन जिंदल BJP में शामिल हुए थे। उन्हें भाजपा ने हरियाणा की कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से मैदान में उतारा है। इससे पहले पत्रकारों से बातचीत में सावित्री जिंदल ने कहा कि बेटे नवीन के भाजपा में शामिल होने का फैसला पूरे परिवार का है। कांग्रेस से भी कुछ समय पहले चुनाव लड़ने का ऑफर मिला था, लेकिन उस वक्त चुनाव लड़ने का मन नहीं था। अब वह भाजपा में शामिल होकर पीएम के विकसित भारत के सपने को साकार करने में मदद करेंगी। बता दें कि सावित्री जिंदल हिसार की रहने वाली हैं। उनके पति ओम प्रकाश जिंदल ने जिंदल ग्रुप की स्थापना की थी। देश विदेश में इस ग्रुप का बड़ा कारोबार है। पहले ओम प्रकाश जिंदल ही ग्रुप को संभालते थे, लेकिन 2005 में हरियाणा में हेलीकॉप्टर क्रैश होने की वजह से उनका निधन हो गया। इसके बाद से ही जिंदल ग्रुप की कमान सावित्री जिंदल संभाल रही हैं। उनके पति ओम प्रकाश जिंदल हुड्डा सरकार में मंत्री रहे। निधन के वक्त भी वे सरकार में मंत्री थे। इसके बाद सावित्री जिंदल ने खुद हिसार से विधानसभा का चुनाव लड़ा। इसके अलावा उनके बेटे नवीन जिंदल पहली बार 2004 में कांग्रेस की टिकट पर कुरुक्षेत्र से सांसद बने। 2009 में लगातार दूसरी बार फिर से सांसद बने। इसके साथ ही 2013 में सावित्री जिंदल पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रही। 2014 में सावित्री जिंदल और नवीन जिंदल दोनों चुनाव हार गए। इसके बाद से ही वे राजनीति से दूर रहे। हरियाणा में भाजपा ने कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से जिंदल स्टील एंड पावर के चेयरमैन नवीन जिंदल को टिकट दी है। नवीन इस सीट से दो बार कांग्रेस के टिकट पर जीतकर सांसद बने हैं। वर्ष 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में नवीन जिंदल और उसी साल हुए विधानसभा चुनाव में उनकी मां सावित्री जिंदल हार गई। इसके बाद जिंदल परिवार राजनीति की लाइमलाइट से दूर हो गया। N1Live की खास रिपोर्ट।